हिंदू धर्म में chhath पर्व का विशेष महत्व है। बता दें कि 20 नवंबर 2023 सोमवार के दिन उदित होते सूर्य की उपासना के साथ chhath महापर्व का समापन हो गया है। बता दें कि साल में दो बार chhath पर्व मनाया जाता है, एक चैत्र मास में और दूसरा कार्तिक मास में, जिसका समापन आज हुआ है। चैत्र मास में मनाया जाने वाला chhath चैती chhath के नाम से जाना जाता है। इस दौरान भी कार्तिक chhath पर्व की भांति ही सूर्य देव की उपासना की जाती है। आइए जानते हैं कब मनाया जाएगा चैती chhath पर्व और इस पर्व का महत्व। वैदिक पंचांग के अनुसार चैती chhath पूजा का शुभारंभ 12 अप्रैल को होगा और 15 अप्रैल 2024 को सूर्य देव की उपासना के साथ समाप्त हो जाएगा। संध्या अर्घ्य 14 अप्रैल 2024 रविवार के दिन दिया जाएगा और 15 अप्रैल को व्रत का पारण किया जाएगा। चैत्र मास और कार्तिक मास में मनाए जाने वाले chhath पर्व का समान महत्व है। इन दोनों पर्व में भगवान सूर्य देव और माता छठी की उपासना का विधान है। साथ ही इस दिन को यमुना chhath के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन मथुरा और वृंदावन में देवी यमुना की उपासना की जाती है। मान्यता है कि इसी दिन देवी यमुना का पृथ्वी पर आगमन हुआ था। मान्यता है कि इस विशेष दिन पर पूजा पाठ, स्नान दान इत्यादि कर्म करने से सभी दुख दूर हो जाते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है।